अज आज परफितर दिन है, आज क्या है? आज बहुत ही परफितर दिन है, क्या है? इस्पॉन का पंजी करण दिवर आज के दिल इस्पॉन का पंजी करण हुआ यानि आज आगरभाव इस्पॉन संस्था का आगरभाव हुआ इस्पॉन संस्था है जो की दूरी दुनिया में फ्ली है आज के दिल में आज कि थी है स्रावन कृष्णा स्रावन कृष्णा किपना है नौमी स्रावन कृष्णा नौमी तो संध्ष्याशत में संध्ष्याशत में 11 जुलाई को यह तिती पढ़ी ग्यारा जुलाई उन्नी सो छ्ष्णा को इसकॉन का आगरभाव वा था पंजी करण वा था कहां पर वा था न्यू यार्क में न्यू यार्क में पंजी करण किस नाम से इंटरनेशनल सोसाइटी पार किष्णा कॉंसेशनेश हिंदी में क्या बोलते हैं अंतराश्क्री श्री कुष्णा भावना में से संग तो कितने साथ हो गए इसका पंजीकरण हुआ था आज के दिन संच्छाषट में और ये क्यों से संचलता है चौभिस है 1994 two can केबने साल हो गया और चॉबश चॉबश ऑजबश अंधामन साल हो गया और चॉबश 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 अंधामन साल पहले इसका आगरभा हुआ था इसकोन का और प्रहुपार ने इसका जो पंजी करन किया था तो प्रहुपात के जनम कुंडिली में ये बात लिखी गई है कि ये बालक जब सतन साल की अबस्ता का होगा तो एक ऐसा घर बनाएगा जिसमें पूरी दुनिया रह सकती है अब वो घर बनाएगा जिसमें पूरी दुनिया रह सकती है अब वो घर मौन है इसकौन अंतराश्ट्री किससे भावना पर साम कि वो घर है तो आप लोग सुनिये बड़े ध्यान से प्रहुपात ने अपनी पुस्तोपों में इसकौन के बारे में क्या कहा प्रहुपात कहते हैं कि हम अपने इसकौन संस्था के प्रत्यक केंद्र में हम प्रत्यक रविवार को पीति भोज का आयोजन करते हैं इसकौन गी विश्था है आप लोग सुन रहे हैं थिनुको ने सुन रहे हैं कि अधर लॉफ को बाते कर्णा नहीं होगा और बाते करना है तो बहार जाईए। पुरुपात क्या बता रहे हैं किस कौन की ज़ेफ़ता है। बाते करना बाहर बाहर से कहा है। जिसको हसना है बाते करना बाहर जाएं माताजी बाते नहीं आपसे कोई बाते नहीं आपसे बोल राओं आपसे कोई बाते नहीं बाहर जाएं बाते करना जिनको बाहर जाएं यहां बाते करने का एफसर नहीं बाहर जाएं प्रुपात क्या बता रहे हैं इस कौन की विश्चता है, बहुत की धार्मी संस्था है, इस कौन की क्या विश्चता है, परुपात कहते हैं कि अपनी इस संस्था, इस कौन के प्रतेक के इंदर में हमने प्रतेक रविवार को प्रीति भोश का आयोदन किया, हम करते हैं, प्रतेक रविवार को क्या करते हैं, लव फिष्ट करते हैं और जब हम वास्तों में देखते हैं कि लोग हमारे केंदर में आते हैं और कीरदन करते हैं और निर्थ करते हैं और प्रिशाद करन करते हैं और हर्षित होते हैं और पुष्टके खरीकते हैं तो हम समझ जाते हैं कि निश्चित रोप से स्रीचतन्य महा इस संस्ता में सच्मुष उपस्तित है और बहुत प्रसंद है और बहुत संतुष्ट है चतन महा प्रभू को प्रसंद करने के लिए संतुष्ट करने के लिए यहां पर लोग आते हैं यहां पर लोग आते हैं। और क्या करते हैं। प्रिशाद किरन करते हैं, कीर्दन करते हैं, निर्थे करते हैं, और हरस्यत होते हैं, और कुस्तिकें खरीटते हैं, तो चैतन में महात रूप, निश्यत रूप से यहां पर उबस्तित हैं, और वे बहुत प्रिशन हैं, और बहुत संतुस्त हैं, इसलिए इस कौन के जो भक्त उनको इस आंदोरन को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना चाहिए और उनी सिधानतों के नसार जिनकों के हम इस समय भी प्रिस्थत कर रहे हैं चैतन्य महाप्रवू इस प्रकार से प्रिस्थत होते हैं और सब के उपर अपनी कृपादर्शी डालते हैं और यह जो आंदोरन है यह इस प्रकार सफल होता रहे हैं यह सफलता है इस आंदोरन के सफलता है और दूसे स्थान में प्रभुपार बताते हैं कि चतन महापुवु के जितने प्रचारक हैं चतन महापुवु के इस आंदोरन के जितने प्रचारक हैं उनका बहुत सम्मान है उनका बहुत सम्मान होता है और उनका सम्मान होना भी चाहिए जो चतन महापुवु के सच्चे भग हैं वो इस कौन के प्रचारकों का सम्मान करते हैं इस कौन के प्रचारक क्या करते हैं घर-घर में जाते हैं तुस्तके मित्रम करते हैं गरखर में जाते हैं, लोगों को हरी नाम का उफदेश करते हैं और चतन्न महा पुभू अपने जब लीला कर रहे थे, तो वो क्या कर देते, ड्रामा कर देते, चतन्न महा पुभूने भी ड्रामा किया भक्ति में यह कारिकरम भी बहुत प्रस्ण सल्य होते हैं। भक्ति के कारियों में जो ड्रामा किया जाता है नाटक तो इनकी भी बड़ी प्रस्ण सा होती है। जो भक्त लोग होते हैं तो वे इस प्रकार के स्टेज प्रोग्राम करते हैं और वो स्टेज प्रोग्राम कैसे होते हैं चतना महापुरू की लीला के होते हैं इस स्टेज में चटना महापुरू की लीला दिखाते हैं तो चतना महापुरू लीला या भगवान स्ट्री किष्ण की लीला और जो खेलने वाले ड्रामा करने वारे भक्त हैं वे जो है सुद्वक्त होने चाहिए क्योंकि वैसे जो ड्रामा करने मारे होते हैं, जिनका अपना व्यवसाय होता है ड्रामा करने का तो उनके अंदर भक्ती की भावना नहीं होती, इसलिए ये ऐसी ड्रामा को नहीं कर पाते यह जो भक्त लोग होते हैं, भी ड्रामा कर पाते हैं, सिलब भक्ती सित्थांग, सब्सक्ति ठाकोर भी जो है, यह सब जो ड्रामा हैं, वो कराय करते थे, और कभी-कभी कोई जो भक्त होता है, तो जब ड्रामा करता है, तो नारदमनी का ड्रामा करता है, तो यह दभी उसके अपने जीवन में ऐसी कोई बाता नहीं होती है नारत्मुनी जासी परन्तु वो चुंकि भक्त है तो नारत्मुनी का आचरन दिखाता भी है चतन्य महाभूप अध्वयत आचारे अश्रीवास ठाकुर के साथ क्या करते थे ड्रामा किया करते थे चंद्रसिकर आचारे के घर में चतन्य महाभूप ग्रामा किया करते थे और जहां चंद्रसिकर का घर है तो वो जो है अभी ब्रिजपत्तम में इस्थित है तो सिल्ब भक्ती सिथां स्थिठागुर ने अपने चतन्य मठ की एक साखा वहाँ पर खोली तो यह सब जो है इस्पॉन के कारिक्रम है इस्पॉन के कई कारिक्रम है प्रसाद वित्रन का कारिक्रम है तो उसता वित्रन का कारिक्रम है और नृत का का कारिक्रम है खीरतन का का कारिक्रम उसी प्रकार से एक कारिक्रम क्या होता है स्टेज में ड्रामा करना और रहुपाद बताते हैं कि इस कौन का जो आंदोरन है ये पूरी दुनिया में फैल रहा है इस कौन का जो आंदोरन है ये पूरी दुनिया में फैल रहा है और चतना महापुवू की जो सच्चे भक्त है तो उनको इस बात का गौरव होना चाहिए कि क्रिशन भावना मेरता अंगल फैल रहा है यदि भी बहुत से लोग इसके निन्दा में लगे हैं दूर्ब इसके निन्दा करते हैं लेकिर उनकी निन्दा के बावजोभी इसकों का कारिक्रम है सपाव का जो प्रिचार है यह और बढ़ता जाता है। कोई बहार के चथि इसको रोपने सकती। बहार के सक्तियां बहार के लोग जतनी लेंदा करते हैं यह उतनी जश्यादा और भलता है। और जो सच्चे जिग्यासू होते हैं वो इस कौन के संप्रग में आते हैं और अपनी जिग्यासा को सांती करते हैं इस कौन में पूरा पूरा उत्र मिलता है और पूरी पूरी संतुष्टी हो दिए फिर प्रभुपान बताते हैं कि हमें जानना चाहिए कि कुछ असुर लोग होते हैं जो की इसकॉन की सफलता में वे लोग बाधने जालते हैं यह जो इसकॉन है अंतराष्ट्री किसे भावनमिष संग है तो यह जो है गुरु और गौरांग का कठोरता से अनुगमन करता है यह जो इसकॉन अंदोरन है यह किस पर आधारित है गुरु और गौरांग की सिक्षाओं पर आधारित है कछोड़ता से गुर्यों और गौरांग का अनुगवन करता है और प्रतिदिन संसार में ठैलता करता है अगर देखा जाए तो भक्तों की संक्या बढ़ती जा रहे है पूरी दुनिया में भक्तों की संक्या बढ़ती जा रहे है चाहते थे कि जितना अधिशादिक किताबों की छपाई हो उतना अच्छा है और पूरी दुनिया में किताबों का बित्रण किया जाए और हमने इस संब्ध में पूरा प्रयास किया कि जितना अधिशादिक संख्या में किताबों की छपाई हो और बेत्रण हो उतना अच्छा है और वक्ति सितना सफिशादिक इच्छा इस कॉन में पूरी हो इस कॉन में कूरी की बज्धिसमां शफिशादिक साथिशादिक साथिक इच्छा कोई फिर प्रभुपार्द कहते हैं कि इस कौन का जो अंदुरन है तो इसमें गोर्ष्वामियों का जो है यह उपादी नहीं दी जा नहीं किसी ग्रहस के बक्ति को गोर्ष्वामी की उपादी नहीं दी जा नहीं किसी भी क्रेहस्वामी के उपारथी नहीं दी जाते है अभी आजिकाल क्या आजकल क्या है आज क्या हो रहा है वो गोश्वामी चांदी हो गए हैль तो वे पेटा भी गोश्वामी है उनक्य लटा भी गोश्वाम ま. लेकर हमारे जो है पहले जो गोषवामी थे तो कितने गोषवामी थे शट गोषवामी दिरिंदावन के छे गोषवामी थे है उनके नाम और उनके चरित्र हैं वो कुछ अलगी है तो प्रहुपायत बताते थे कि ब्रिंदावन के छह गुर्ष्वामी जो पहले थे और इस समय के जो गुर्ष्वामी है अगर तुर्णा की जाए तो इस समय के जो गुर्ष्वामी है उनकी तुर्णा में क्या है बंदर जो ब्रिंदावन के छह गुर्ष्वामी को इस कौम में यह विदी नहीं है कि किसी जहस्त को गुर्ष्वामी का पत्रिया जाए यह अपनी जिदिस्त अन्यासि है थो उनको स्कॉन है जब दिख्शित किया जाता है तो हमने उनको जो है स्वामी यह जो है यह पैडिल दिया जया जब संयासि idle स्वामी आग्ष्वामी का जो है है उनको नाम दिया जाता है क्योंकि उन्होंने पूरी तरह से अपना जीवन लगा दिया है स्री चत्रन महाभू के सिक्षाउं के प्रचार में स्वामी और स्वामी का जो नाम है वो ऐसी सन्याश्य को दिया जाता है जन्होंने अपना पूरा जीवन समर्पत कर दिया है चत्रन महाभू के सिक्षाउं के प्रचार में सिल्ब भक्ति शिधाँ सर्दिश्था को बताते हैं कि केवल जो ग्रहष्ट जो जाती को सवामी तो यह जो है गोष्वामी के नाम को बदनाम करते हैं क्या जो ग्रहस्त लोग हैं जाती के गोशाइं वे गोश्वामी के पद्ध का कलंकित करते हैं सिल्भगती सिथान सतिठावर कहते हैं कि कभी-कभी इसमार्थ जो गोश्वामी लोग होते हैं वे वेश्णों सिथान पर कितावे लेखते हैं या अपनी द्याक्षा करते हैं परन तो जो सुद्यभग प्रूता है तो वो उनको नहीं पढ़ना चाहता है सुद्यभग प्रूत है उनकी काम को पढ़नाने चाहता अप्रभूपातित्यारश थे हिएं कि जिसकी रुची नहीं है किस्टा रुची नहीं है अथ्वा चेतन महाबुरू के अंध्रन में रुची नहीं है तो वे जह सुस्क लकडी के समाना जिन में कोई जीवन नहीं, क्या समते है, जिनकी किस्कता नरुची नहीं है, चतन्य महापु के अंधरन नरुची नहीं है, उनका जीवन कैसा है, बिल्कुल सुस्क है, जैसे सुस्क लगड़ी हो, जीवन नहीं है जो इसकौन की साखा है तो चतनमहापमश्वयम इसको सिंचन किया है इसलिए यह सफन होड़ा है जबकि दूसरी जो साखाएं हैं जो की तथा करते हिंदू धर्म की मानी जाती है तो भे लोग स्कौन से इर्शा करते हैं और बे एक प्रिकासे नश्च हो रहे हैं जबकि दू स्कौन धर्म की नाम पर वह सी जो साखा यह निटनो की साखा dor को आप प्रपरे देंद है फिर प्रवुपार बताते हैं कि हमारा जो इसकॉन नवदीब सेंटर है नवदीब में इसकॉन सेंटर है तो यह रुद्र दीब के पार्चेटर है हमारा स्कॉर्ण सेंटर है इस नवदीप में वो कौन से दीप के छेत्र में रुद्रदीप के छेत्र में है और रुद्रदीप के नीचे अंतरदीप है वो मायपुर है तो जगनाज मिस्टर जो चतन्य महा प्रुव के फिता थे तो वे वहां रहा करते थे फिर सब दीपों में भगवान चतन्य महाप्रू जब वह छोड़े थे तो वे अपना संकीरतन का कारिक्रम करते थे फिर प्रिभूपां बताते हैं कि कोई भी व्यक्ति जो है जो कि बहुत बढ़िया डॉक्तर हो या कोई बहुत बढ़िया भविश्य वक्ता हो या कोई बहुत बढ़ा पुजारी हो कि जो इस काओं के महतब पून सता से हैं उनको विश्य ल्व से ध्यान देना चाहिए हमारा गल्लास के नियुद को गल्लास भूला के बहुत बढ़िया जाए जहां के बच्छों को असमे ध्यान देना चाहिए जहां ये आगे चलके समाज की रक्षा करेंगे फिर प्रुपात कहते हैं कि हम अपने सभी भंग्तों से प्रार्दना करते हैं प्रुपात कहते हैं इसकौन के सभी भंग्तों से हम आग्रह करते हैं कि वे सुद्य वैश्णों बनें रूपात करते हैं कि हम इसकौन के सभी बंगों से विजित आगरें करते हैं कि वे सुद्ध भग्द बने हैं, सुद्ध बैस्टों बने हैं ताकि उनकी क्रपा से पूरी दुनिया के लोग, वेकुंट लोग पहुंचाएं क्या सुन्दू? है सुन्दू? रूपात के लिए रूपात आगरें कर रहे हैं और यहां तक कि उनको जो है, अगर कुछ ग्यान नहीं होता तो भी वेकुंट से ले जाएंगे बिना ग्यान चेंदी, वेकुंट से ले जाएंगे हर वेक्ति को यह अवसर मिलना चाहिए कि वो प्रसाथ गिरहन करें और इस प्रकार से रहे कि नाम का कीरतन करने में उसको शक्ती प्राप्त हो और निर्थ करने में भी उसको शक्ती प्राप्त हो और रूपात कहते हैं कुला है? हर गत्की को प्रसाहत खाने का उसर मेलेग ताकि उसको निर्त्य चुज़ करने ही सकती प्राफ्थ हो और यह तीन कारिग्रम हो नाया हुआ है। यह 3 कारी क्रूं पिस्टार करना किर्दन करना पूंता करना, और धनवाद preciso peoples यह 3 कारी क्राम्, पूंती यह जो 3 कारी क्राम्योद यह दो भी बिना सिझ्छा के और विना क्यान के कीये जाए। अजिसे कोई सिक्षा नहीं मिली, कुछ भी ज्ञान नहीं मिला, यह तीन कारिक्रम अगर किया जाएं, तो यहां तक यह पसू भी भगवान के धान चला है, इस कौन के तीन कारिक्रम है, प्रुभवात कहते हैं, इसको तुर्षाथ यहां करना, दूसरा केर्टन करना, और तीस दूसरा निर्त करना, बिना ज्यान के, बिना सिक्षा के कोई करे, तो पसू भी जो है, बैको निल्जला जाएं, फिर प्रुभवात कहते हैं, कि जो लोग इस कौन के प्रचारक हैं, उन्हें निश्यत रूप से, बहुत लोगों से मिलना जाएं, जो कि तर्क में विश्वास करते हैं, इस कौन के प्रचारक हैं, उन्हें को एसी लोगों से ज्यादा ज्यादा बिलना जाहिए, जो तर्क में विश्वास करते हैं, अब सामाण लोगों जो भक्त होगे हैं, तो तर्क वादियों से बात नहीं करते हैं, तुम तु बहस करते प्रुपार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्व कि मनोधर्मी को स्विकार करते हैं. इसलिए कृष्न भावनामृत के जो प्रिचारक हैं, उनको तयार हाँ चाहिए, कि उनके उन तर्कों को पराष्ट करें. इस कौन के जो फ़क्त हैं, प्रिचारक हैं, उनको अच्छी ट्रेनिंग मिनना चाहिए, उनके तरकों को पुराजित करें इसलिए इस भावनामर्द के प्रिशारक है उनको अपने आच्छी प्रकार से तयार होना चाहिए जैसे कि चतन्न महाभू ने किया तो खंडीला प्रभूर तरक ये खंडीला प्रभूर भगवान चतन्न महाभूर ने जो है कुछ ऐसे शक्ति साली तरक दिये कि जो बौधों के जो तरक थे वो निरस्प्र हो गए और प्रभूपात कियते हैं कि चतन्न महाभू के चरन चन्नों पर चलते हुए जितने भी प्रिचारक हैं जो कि इसकौन की सेवा में लगे हुए हैं उनको बहुत निपोड होना चाहिए कि वे बड़े सक्ति साली तरक प्रिस्थित करें और सब प्रकार के नास्तिकों को पराज़ता है इसकौन के विचारकों को ऐसा उनके पास तर्फ होने चाहिए फिर प्रूपात कहते हैं कि उन्नीस त्हेतर में बहुत बड़ा रथ्यातर को चाहिए था लंडन में अब आप वहां बैठके बात करें यहां पर एक ही वेक्ति बात कर रहा है आपको सुनना है जब मैं पूछू तो आप बताएं दूस्ती बाते में मैं क्या बता रहा हूँ उनीस तो तेंतर में एक बहुत बड़ा रथ्यातरा का कारिक्रम लंदर में हुआ था कहा पर हुआ था कहा पर हुआ था कहा पर हुआ था पाएं तर्थमयाय रथ्यातरा का बहुत बड़ा कारिक्रम होआ था लंद्न में इंगल्य हंड में और जो कार्थी वो जो रथ्यातरा रथी था 5C में पो Harper 5 Lontag यह जो है बहुत बड़ा कारिग्रम वह फ्रंट पेज में शपा तो इस कॉन का जो है नाम आया है पिर प्रहुपात कोते हैं कि सालग्राम सिला की पूझा होना चाहिए तुर्सी के साथ क्या क्या नहीं साल ग्राम सिला की पूजा तुर्शी के साथ होना चाहिए जहां की परियात मात्रा में तुर्शी की पत्तियां प्राफ होती है साल ग्राम सिला की पूजा ऐसी जगे पर होने चाहिए जहां पर परियात मातरा में तुलसी की पत्तियां पराथ होती है तो सालिगराम सिला की जो पूजा है ये सभी स्कोन मंदरों में होनी चाहिए सालिगराम सिला की पूजा इसकोन की सभी मंदरों में होनी चाहिए सालिगराम सिला की भगवान की किरपा का एक भूप हो और 64 बस्तूओं से भगवान की पूजा करना ये बताया गया है तो कटिन हो सकता है तो भगवान जो है इतने छोटे हो जाते हैं कि किसी मंदर में उनको जो है बड़ी आसानी से उनकी पूजा कर सकता है के वर कुछ कारिकरम के सालिग्राम सिला में उसमें तो स्रिंगार की जोड़ी निए सालिग्राम भगवान इतने छोटे हैं स्रिंगार की कोई जोड़ी तो बड़ी आसानी से सालिग्राम सिला की पूज हो सकती है अब प्रहुपात चाहिए है कि अगर कोई बैक्ती किसी सहर में रहता है इस कौन मंदर के पास कोई बैक्ती किसी सहर में रहता है और इस कौन मंदर के पास में है तो वो बैक्ती जो है सीधे कि माराज कोई से तो मंदर के पास रहता है तो भगवान का दर्शन कर सकता है कि मों यहांaimer के अगर वह शेया कमठें Auruma कर सकता है कि रुख जाएगा और भगवान का दर्शन कर ले एक जिवी तरीका रास्ते में रुख जाए और रास्ते में भगवान का दर्शन कर ले फिरागे बढ़ जाए इस प्रिकार से दर्शन कर ले अगर कोई विक्ति मंदिर से दूर रहता है तो भी वो जो है प्रभुपात की और उनके जो प्रब्चन है उनकी recording सुन सकता है और कृष्ण भावनामृत का funeral है उसका प्राविजित कर सकता है और हरे करस्तन मंत्र का किर्दन कर सकता है अकेले करै या मिंद्टों के साथ करे इस प्रकार से कई प्रकार कई तरीके हैं कि भंगवान की बारे में वो चिंतन करे और जो लोग चाहेते हैं तो उनको जो है अवसर मिलता है प्रहुपाद बताते हैं 1960 में प्रहुपाद ने अनुवाद किया था तेरा अनुवाद किया था प्रहुपाद में प्रस्तुकों का तो नारत्भर्दी सूत्र नारत्भर्दी सूत्र का अनुवाद किया था प्रहुपाद में 1900 सर्शफ में और 1989 में जब G.B.C की मीटिम होई थी तो उन्होंने सुझाव दिया था कि इस प्रुस्तर को पूरा किया जाएगी तो प्रहुपाद बड़े प्रसंद होए थी तो यह जो है प्रहुपाद का जो है सबसे प्रारंबे कारे था नारत्भर्दी सूत्र में तो प्रहुपाद ने सबसे पहड़े कारे किया था जो कि अधूरा निया था प्रहुपाद नारत्भर्दी सूत्र के जो है उसमें राधा किर्ष्ण का फोड़ो बहुत सुंदर छापा गया और बहुत उसमें रंगीन चित्रे थे राधा किर्ष्ण बड़े उसमें युवा नग रहे थे जैसे आठ साल के उपर और यमना के किनारी खड़े हैं और गाय पीछे हैं तो यह जो फोड़ोग्राफी है कि बहुत सुंदर की इसकौन के तो इसके इस तरह से बहुत से लोग इसकौन के मेंबर बने जो प्रिचारक हैं जो प्रिचारक हैं इस कौन मंदिर में तो भे रोज एक नियम का पालन करते हैं सुने और आगे आजाए और आगे आजाए जो सुने वाले और आगे आजाए जिनको सुनना आगे आजाए इन तो बहार जाए आगे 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 आपसे बोलो आगे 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 जो इस कौन के मंदिर में रहने वाले प्रिचार ये लोग जल्दी उड़ते हैं, साथ-साथ मंगलाती करते हैं, और किर्टन करते हैं, जब करते हैं, स्रीपन भागवश्वनते हैं, और फिर प्रिसाथ ग्रहन करते हैं, भन्तों किष्ण करते हैं, इस कौन के जितने प्रचारक हैं, वो क्या करते हैं समसे पहले, जल्दी उड करते हैं और क्या करते हैं सबसे पहले मंगलार्ती करते हैं और फिर कीर्दन करते हैं फिर करते हैं फिर स्रीमन भागव सुनते हैं, उसके बाद सब के साथ प्रसाद गिनार करते हैं, इस प्रकार से जो सबेरे का कारिक्रा है, उससे उनको सकती प्राप होती है, तो फिर वो प्रिचार करने जी लिए बहा जाते हैं, और प्रिचार करते हैं तो भौतकतावादियों को भी प्रि वो प्रचार करते हैं तो बहुत जो भोतहते होदे हैं उनके पास भी जाते हैं प्रचार करने के दियुक्स और इस प्रकार से लोगों वो अप् assignments देते हैं कि भधवान कृष्ण की किरपा अप्राप करें साहित्य की रोप में प्रशाद की रुप में तीन लोप में भगवान की किरभा देते हैं। रोज जल्दी साम को जो प्रिशारक लोग हैं वो मंदिर वापस तरे जाते हैं थाकि वे और ज्यादा कीरतन करें और स्रिवन करें। तो इस प्रकार से जब वो भक्तों के साथ होते हैं तो वे जो हैं फिर अपने भक्ती के सित्धान तो मैं किसी प्रकार का संजोता नहीं करते हैं। जैसे शूक है कि चलो भाई गोल कपा खाएंगे हम चान्दी चोट में गोल कपा खाएंगे तो संजोता नहीं करेंगे। आज मंगर आर्ती में आ जाओ शोते रहो आठ घंडा सो दज गंडा सो तो यह समझोता नहीं करते हैं किस प्रकार से। और इस प्रकार से अपने हिर्दय को भूत एक प्रकृती से अलग रखते हैं और उनकी तो संकती से अपने को दूर रखते हैं। झाला म्जबल नहीं से धिव कर दो समझास नहीं हिर्दार प्रकार को भ Це आहुआ अश्यां सब्सक्राप्दक पूला रखते हैं प्रहुपात कहते हैं, कि मेरे बहुत ही प्रिशिष्षच श्रिमाज जिननद भ्रमचारी उन्हों ने भक्तिर शामरी सिंदु गृंथ को चापने में आर्फिक सहाथा कि साथ कि उन्हों पैसा दिया किताब छापने में पैसा दिया था उनका में आभारी हूँ और उनको बहुत से धन्यमाद देता हूँ यहां प्रोपन बताते हैं कि यह जो है आध्यात्मिक आध्यात्मिक एस्टोसियेशन है आध्यात्मिक संगती है जो कि हमारी इस्पॉन आंदूरों में प्रतान किया और यह रोज रोज बढ़ता जा रहा है बहुत से लोग हैं जो दुनिया की अलग-अलग स्थानों से आते हैं और इस कौन में सामिल होते हैं और अपने सुप्त किस्ने चेतना को जगा दो तो प्रुबबा क्या करें कि स्पॉन जो संता जो नोंने बनाई है यह क्या करते हैं लोगों की सुप्त किस्न चेतना को जगा दो कुछ मुआ कि स्पॉन तो कि से यतना बीक्ति के अंदर है है और वो अबीन सीशिव नहीं महीं कि ऊपर से कोई चीज ढ़ी जाए नहीं से लोग की ब्रेंभासिंग करते कि ब्रेन मासें जैसी कोई चीज नहीं है जो आप के अंदर पहले से है और सुप्त अबस्ता में उसको जगाए जाता है कि स्कॉन का जो कारिक्रम है यह प्रद्रेज विक्ति के हेड़े के अंदर जो सुप्त किस्न चेतना है उसको जगाता है कि अगर कोई विक्ति बहुत जदा प्रयास करता है कि उसको ज्यान प्राप हो जाए और वो जो है इनी बातों में रगा रहता है कि अधिक सेदेक इधर उधर की जो जानकारी है वो प्राप करे तो वो भी जो है अत्याहार के अंदर गताता है अत्याहार अत्याहार में बहुत जदा भोजाने है तो कोई पिंगली जो है अगर ऐसे जो तर्ग भी तर्ग में लगा है बहुत जाद तर्ग में लगा हुदा है तो कीरण होँद्ध miraculous जो जो इस्कॉन करिक्न होते है उसमें कीरण भी है और प्रव्चन भी है और खीद्धन है प्रव्चन है इसमें लगाыт करके अगर पैर कोई पहती बहुत ज़्यादा तर्गों ऑक अंक अठा करता है तो इसका फ्रेंगों क्या नहता है अत्याहार अत्या जो कुष्तिके होती है जिन में की केवल सिध्धान्द की बात होती है और भगवान की कथा नहीं होती है तो वो क्या है यह सुष्क उसमें जो कोई रस्थ नहीं मिलता भगवान की कथा नहीं है और केवल ज्ञान का वर्णन होता है तो वो क्या है सुष्क तरकिवा सुष्क हो जो कर्मी लोग होते हैं वो बहुत सी किताबे लिखते हैं किसके बारे में आर्थे कुंदली के बारे आप अपना पैसा कैसे एक अच्छा कर सकते हैं अपने कैसी पैसा को आप ज़्यादा प्राप कर सकते हैं ऐसी किता में लेखते हैं, है ना, तो वे रोग भी अत्याहार के ही अंदर गताते हैं, उसी प्रकार से जिन के मन में कोई इच्छा नहीं होती है, किसने भावना में रखी, और केवल वो अधिक से अधिक भौतिक वस्तों को इकठा करते हैं, है ना, तो वो भी अत्याहार के अ प्रोपात कहते हैं कि अगर कोई बिक्ति जो है जो पूजी वादी है पूजी वादी रोग है जिनके बाद बहुत पैसा तो उनका पैसा जे करके अगर उनको दें कम्मिनिस्ट लोगों को दें कम्मिनिस्ट होते हैं अगर कोई बिक्ति वह मांते हैं वह भाधान को उनको नहिंदे क्या संपत्ति के बढ़्भारा चाहिए वह पूरी संपत्ति आप द्यश्त के मानते हैं जबकि जो हम लोग हैं, हमारा जो सामेबाद सुध्धान्त है आध्यात्मिक सामवाद है, हम लोग पूरी संपत्ति को भागवान की मांगे है, कि भागवान की पूरी संपत्ति है और भागवान है जिसको जितना दिया है उसे में संपत्ष हो जाए हमारा एट सुध्धान्त ह जो भृतिक सामयवादी सित्धान था है वो पूरी संपत्य को देश की मानते है देश की संपत्य है सबको बराबर मिले है लेकर हम क्या मानते है पूरी संपत्य भगवान की है और भगवान ने जिसको जितना दिया अब यहां पर वो नहीं है कि बराबर सबको बराबर मिलना च तो हमें उसी प्रकार से संतुष रहना चाहिए कि मुझे जो कि भगवान ने दिया है वो भगवान की तरवाद है यह हमारा सामवाद है जो कृष्णभावन प्रृत के भक्त है, वो अची प्रकार से जानते हैं, कि जो भौते जगत है, यह भगवान के दरा इस प्रकार से जवश्थत है, कि जतनी आवम शेकता है, लोगों लिए सब पूरी होती है. भगवान ने इस बहुत ही जगे पूरी होती है और उनको जो है दूसरों के साथ छीना शक्ति करने की आपसक्ता नहीं शक्ति आपसक्ता है पूरी होती है यह पूरी की पूरी जिवत्ता यह हर बैक्ति को त्राथ होता है और श्त्रकाण से हर को जो है शांति पूरवग रह सकता है और उसमें क्या है शादावी जीवन जिया है अब कि शादावान जीए श्त्रकाण से और High Thinking Simple Living, High Thinking हिंदीनी जब बुटे हैं साधा जीवन ुच्चे बचार बनाया है हर बैकित की साधा जीवन जी सकता है और बिचार उसके उच्चे हो उच्छे बचाद, शादा जीमा उच्छे बचाद, दुरभागे बस जो भौतिक नमादी लोग होते हैं, जिनके भगवान के प्रतिश्रत्या नहीं है, तो वे भगवान की दियोई बुद्धी का दुरुप्यों करते हैं, और अपने भौतिक संपत्ति को बढ़ा दे जाते ह ऐसे कारिक्रम बनाते हैं, जैसे कि हुझीवाद और भौतिकताबाधी सामवाद, और इस तरह से अपने भौतिक किस्टि को बचा बनाते हैं, और उनकी कोई हुच्छी नहीं है, कि भगवान के नियुदों का पारण करें, या जीवन में बचा लक्ष बनाते हैं, जिवन मे लेकिन जब आगला जीवन ही नहीं बनाते हैं तो जो खुष्ण भावना भावे ठूते हैं वे अगले जीवन का पुछ लक्षी बनाते हैं तो खुष्ण भावना मेरे तांदूरन एक आध्यात्मिक संगती प्रदान करता है जिसके द्वारा संसार को शांधी प्राव्द हो सकती है क्रत्यक दिमान रख्टी को अपने चेतना सुझे करना चाहिए और अपने को जो छे प्रिकार के बाधाएं उनसे अपने वो उपर उखाना चाहिए और इस प्रिकार से किसे भावना मेरे अंदूरन की सरन देनी चाहिए तो ये जो स्वान साइटी है ये चेतन महापुन की करपका का ये बहुत बड़ा नहुना चेतन महापुन की करपका चेतना महापूर्ण श्वयम ही भविश्यवानी की सम्दून प्रिफिमें जितने रगर और गाउन है सर्वत रून के नाम का प्रचार होता है तो उसी भविश्यवानी को स्कॉन के द्वारा ही पूरा किया जाए और बागी जितने और संसाएं हैं वो इस मामने में पुष्यव नहीं कर रहे हैं इसकौन के योजनाय हैं कितने अधिसे से गामों में ये किसका संदेश दलाए जाए तो गामों के दिए बहुत से योजनाय बन रही है गामों में प्रचार हो रहा है भंक्तरों को भेजा जा रहा है तब यात्राय निकानी जा रही है और सहरों में भी सहरों में लोगों को भेजा जा रहा है और अधिक से लोगों को संदेश दिया जा रहा है इसका जो है अंठामन साल हो गए तो आज इसकों के आबिर्भाव का पवित्र दिवत है तो हमें प्राइथना करना चाहिए कि हम इसकों के प्रति पूरी तरह से समर्पित रहें कि इसकों वंजी करा कि पहां मुष्ण की जाए जीला पुदुपाइद की जाए हरे अजिए